हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sneha. Welcome to my channel for you and your child. आज इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाली हूं। जो भी स्टूडेंट्स क्लास नाइन्थ या क्लास 11th के रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस को करने वाले हैं या उनका रजिस्ट्रेशन हो गया है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो इस छोटे से वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो अगर ये काम की लगे तो इसे लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। कई स्टूडेंट्स का ये सवाल है कि वो क्लास नाइन्थ या 11th में पढ़ रहे हैं और उन्होंने रजिस्ट्रेशन के लिए स्कूल में अपने डिटेल्स सबमिट कर दिए हैं, उनका रजिस्ट्रेशन हो गया है क्लास नाइन्थ या फिर क्लास 11th के लिए, लेकिन उन्होंने ध्यान नहीं दिया और कुछ डिटेल्स उनके गलत चले गए हैं, जैसे कि उनके नाम की स्पेलिंग या फादर या मदर की स्पेलिंग या कहीं किसी का डेट ऑफ बर्थ गलत सबमिट हो गया है या फिर किसी के सब्जेक्ट ऑप्शंस इनकरेक्ट भर दिए गए हैं। तो ऐसी कोई दिक्कत आ रही है स्टूडेंट्स को, तो उनके लिए मैं ये कहना चाहूँगी कि आप घबराएं नहीं, आप अपने स्कूल को कांटेक्ट करें। जिस भी स्कूल बोर्ड में आप पढ़ रहे हो, उनके जो कोऑर्डिनेटर है या फिर जो आपकी क्लास टीचर है, उनसे आप बात करके अगर कोई गलती हो गई है रजिस्ट्रेशन डिटेल देने में तो आप उसे करेक्ट करवा सकते हैं। क्योंकि बात करें अगर सीबीएसई बोर्ड की, तो रजिस्ट्रेशन जो होना है क्लास नाइन्थ या 11th का, सीबीएसई द्वारा जो डेट दी गई है लास्ट डेट, वो है थर्टीएथ सितंबर, यानी 30 सितंबर तक स्कूल द्वारा उस स्कूल में पढ़ने वाले सभी बच्चों की रजिस्ट्रेशन डिटेल स्कूल बोर्ड को सबमिट कर दी जाएगी। 30 सितंबर की ये लास्ट डेट है। तो ये लास्ट डेट के अंदर अंदर अगर कोई गलती हो गई है नाम की स्पेलिंग की या डेट ऑफ बर्थ की या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की या कैटेगरी की, जैसे जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, जो भी आपको डालना था वो गलत हो गया है, तो आप इसे करेक्शन करवा सकते हैं। लेकिन आपको जल्दी ज़रूर करना पड़ेगा, क्योंकि हर स्कूल अपने हिसाब से जो रजिस्ट्रेशन की डिटेल से फाइनलाइज करके एक निश्चित समय पर स्कूल बोर्ड में सबमिट कर देती है। अगर स्कूल बोर्ड ने फाइनलाइज करके रजिस्ट्रेशन डिटेल सबमिट कर दिया और फीस भर दी और उन्हों-, और उन्होंने फाइनल लिस्ट जनरेट कर लिया है, तो फिर करेक्शन करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। इसलिए पहली बात कि आप जो भी डिटेल्स रजिस्ट्रेशन के लिए आप दे रहे हैं वो बिल्कुल ध्यान से दें कि उसमें कोई गलती ना हो। उससे संबंधित जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे आधार कार्ड, बर्थ सर्टिफिकेट, जो कुछ भी है वो आप देख लें कि उसमें सारी डिटेल्स सही है। और अगर बाय चांस कुछ गलती हो गई है तो आपके पास ये मौका है कि इससे करेक्शन करवा ले टाइम रहते, क्योंकि एक बार फाइनल रजिस्ट्रेशन की लिस्ट अगर तैयार हो जाती है थर्टीएथ सितंबर के बाद, तो फिर उसी डिटेल के आधार पर आपका एडमिट कार्ड बनकर आएगा। और जब आप क्लास टेंथ या क्लास ट्वेल्थ पास कर लेते हैं तो उसी के आधार पर आपका सर्टिफिकेट भी बनकर आएगा। और ये सर्टिफिकेट आप जानते हैं क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का कितना इम्पॉर्टेंट है, इसलिए उसके हर एक डिटेल्स में एक्यूरेसी होनी चाहिए, कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि अगर बाय चांस आपने कोई गलती कर दी है किसी भी तरह की, तो उसे सुधार लें। 30 सितंबर की ये डेट है जो सीबीएसई ने सीबीएसई स्कूल्स को दिया है, जिसके अंदर अंदर उनको रजिस्ट्रेशन उन सारे स्टूडेंट्स का जो उस स्कूल में पढ़ रहे हैं उनकी लिस्ट फाइनलाइज करनी है। तो जल्दी करिए और उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से मिली जानकारी से आपको मदद मिली होगी, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे बाकी स्टूडेंट्स और पेरेंट्स की भी मदद हो पाए। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी और यूजफुल जानकारी के साथ। Thank you so much for watching this video.